हेलो एवरीवन, मैं हूं रमेश निषाद एंड अभीप्सा एंड अभीप्सा टीम की ओर से आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे USED TO एंड WOULD के यूज के बारे में। USED TO एंड WOULD का यूज हम कब करते हैं, किस तरह से करते हैं। USED TO एंड WOULD का यूज हम पास्ट की एक्टिविटीज, पास्ट की हैबिट को बताने के लिए करते हैं। जैसे मैं बचपन में क्रिकेट खेला करता था, मैं नदी में नहाया करता था, मैं अपने दोस्तों से बातचीत किया करता था, या यूं कहें हम कहते हैं कि बचपन में जैसे मैं समोसा बहुत पसंद किया करता था। तो इस तरह के सेंटेंसेस को कहने के लिए हम USED TO एंड WOULD का यूज करते हैं। लेकिन बात आती है कि कहां पे हम USED TO का यूज करें एंड कहां पे हम WOULD का यूज करें, तो दोनों में एक थोड़ा सा अंतर है और उसी अंतर के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जान लेते हैं USED TO का यूज। USED TO का यूज हम कब करते हैं, कौन से कंडीशन में करते हैं। तो USED TO का यूज हम जो है पास्ट रूटीन, पास्ट में जो रूटीन है, जैसे पास्ट में मैं सुबह जल्दी उठा करता था, अब भले लेट से उठता हूं, लेकिन आ, कह सकते हैं ना कि मैं पहले जैसे स्कूल में था तब मैं चार बजे उठा करता था और पढ़ाई किया करता था, मैं अपने दोस्तों से बहुत झगड़ा किया करता था। तो इस तरह के सेंटेंसेस को तो पास्ट रूटीन हो गया या डेली एक्टिविटीज जैसा कि हम करते हैं, ठीक है। और ये पास्ट की हैबिट है, पास्ट में कई कई लोगों की आदत रहती है, तो अपनी आदत को बताने के लिए, पास्ट की आदत को बताने के लिए भी हम जो है USED TO का यूज करते हैं, ठीक है। इसके जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से है, सब्जेक्ट, उसके बाद फिर USED TO, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। वैसे ही फिर हम बना सकते हैं पॉजिटिव के बाद negative, interrogative and intro plus negative, ठीक है। एक एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे मैं स्कूल पैदल जाया करता था, ये बचपन की मेरी एक आदत है, या मैं कह सकता हूँ कि ये मेरी एक डेली रूटीन है पास्ट टेंस की, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ कि मैं जो है स्कूल पैदल जाया करता था, मैं स्कूल पैदल नहीं जाया करता था, तो ये नेगेटिव हो जाएगा, I did not use to go to school on foot. फिर क्वेश्चन वाला बना सकते हैं, क्या मैं स्कूल पैदल जाया करता था, did I use to go to school on foot. क्या मैं स्कूल पैदल नहीं जाया करता था, did I not use to go to school on foot, ठीक है। याद ये रखनी है कि शुरू में जो पॉजिटिव है उसमें रहेगा USED TO, उसके बाद जैसे ही हम नेगेटिव, इंट्रोगेटिव या इंट्रोनेगेटिव जो भी बनाते हैं आगे, तो वहां पे हम USED TO की जगह पे क्या लिखते हैं, USED TO लिखते हैं। देखिए USED TO, ठीक है। तो ये बातें याद रखनी है। तो ये तो रही बात USED TO की। अब हम देखते हैं WOULD का यूज। WOULD का यूज भी हम पास्ट की रूटीन को बताने के लिए एंड रेगुलर एक्टिविटीज या हैबिट, इन सारी चीजों को बताने के लिए हम किनका यूज करते हैं, WOULD का यूज करते हैं, ठीक है। तो WOULD का जो स्ट्रक्चर है वो भी सिंपल है, जैसे ही हमने USED TO का यूज किया है वैसे ही WOULD का यूज करते हैं। Subject plus would plus verb की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये हुआ पॉजिटिव या अफर्मेटिव, ये नेगेटिव, ये इंट्रोगेटिव, ये इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव, ठीक है।
एक एग्जांपल है, हिंदी सेम रहेगा, मैं स्कूल पैदल जाया करता था, I would go to school on foot, मैं स्कूल पैदल नहीं जाया करता था, I would not go to school on foot. क्या मैं स्कूल पैदल जाया करता था? Would I go to school on foot. क्या मैं स्कूल पैदल नहीं जाया करता था? Would I not go to school on foot. So ये जो है लगभग सेम है USED TO एंड WOULD का यूज। और हम देख लेते हैं USED TO एंड WOULD के बारे में। पास्ट एक्शन वर्ब यानी एक्शन वर्ब, ऐसे वर्ब जिनमें एक्शन हो, कोई घटना हो, कोई काम हो। जैसे यहाँ पे एग्जांपल है, जब मैं गांव में था मैं स्कूल पैदल जाया करता था, ठीक है। जब मैं गांव में था तब मैं स्कूल पैदल जाया करता था, यानी जाना, पैदल जाना, चलना, ये क्या है, एक एक्शन है। जैसे मैं समोसा खाता था, मैं टीवी देखता था, मैं मूवीज वगैरह देखता था, ठीक है। तो ये क्या है, एक एक्शन है, एक घटना को दिखाया जा रहा है। मैं क्रिकेट खेला करता था। तो ये जो एक्शन वर्ब है, एक्शन वर्ब के लिए हम दोनों का यूज करते हैं, USED TO एंड WOULD दोनों का यूज करते हैं। देखिए यहाँ पे, when I was in the village I used to go to school on foot. वैसे यदि हमने कहा WOULD का यूज किया तो ये हो जाएगा when I was in the village I would go to school on foot. दोनों के लिए हिंदी सेम है, ठीक है, और दोनों क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, वह क्रिकेट खेला करता था। क्रिकेट खेलना भी एक एक्शन वर्ब है, ठीक है। तो he used to play cricket और ही वुड प्ले क्रिकेट, ठीक है, तो ये दोनों करेक्ट है। अब हम देखेंगे कि कहां पे हम USED TO का यूज करेंगे और कहां पे WOULD का। एक्चुअल में USED TO का यूज हम हर कंडीशन में करते हैं, यानी USED TO का जो यूज होता है वो बहुत बड़ा होता है, लेकिन WOULD का यूज एक कंडीशन में बंधा हुआ है, यानी WOULD का यूज हम हर जगह पे नहीं कर सकते। कहां पे नहीं कर सकते, तो यहां पे देखिए स्टेट्स ऑफ बीइंग या फिर पोजीशन, यानी ऐसी स्टेट जिसमें होने के बारे में, होना कोई एक्शन वर्ब नहीं है। जैसे मैं, अ, जो है, अ, मैं जैसे बोल सकता हूं कि मैं जो है, अ, शरारती हुआ करता था, वो बदमाश हुआ करता था, तो ये होना, होना क्या है, ये एक्शन वर्ब नहीं है, स्टेट ऑफ बीइंग है। पोजीशन में जैसे बोल सकते हैं कि मेरे पास एक साइकिल हुआ करती थी, मेरे पास ढेर सारे, अ, खिलौने हुआ करते थे, तो इस तरह की जो बातें हैं ये पोजीशन है, अधिकार को बताया जा रहा है। इसमें बीइंग, बीइंग होने के संदर्भ में बताया जा रहा है कि वो बदमाश हुआ करता था, वो नाटी हुआ करता था, ये जो भी, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में तो यहाँ पे कुछ वर्ब्स दिए हुए हैं, जैसे लाइक हो गया, लाइक पसंद करना, ये कोई एक्शन वर्ब नहीं है, लाइक पसंद करना, मैं पसंद किया करता था, ठीक है। तो ये पसंद करना क्या है, ये नॉन एक्शन वर्ब है। लिव रहना, रहा करना, जैसे मैं गांव में रहा करता था, ठीक है, तो ये रहना हो गया। शो, शो मीन्स दिखाना, ये कोई एक्शन वर्ब नहीं है। फील अनुभव करना, महसूस करना। हैव, हैव मीन्स होने के संदर्भ में, यानी पोजीशन के संदर्भ में, अधिकार के संदर्भ में, ठीक है। जैसे लव प्यार करना, नो जानना, बिलीव विश्वास करना, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जिनके लिए हम किनका यूज करते हैं, इनके लिए हम सिर्फ और सिर्फ USED TO का ही यूज करते हैं, वुड का यूज हम नहीं करते। वुड और USED TO में यही अंतर है कि USED TO का यूज हम हर कंडीशन में कर सकते हैं, लेकिन वुड का जो यूज होता है वो सिर्फ और सिर्फ पास्ट एक्शन वर्ब के लिए किया जाता है। जैसा कि अभी हमने देखा था जी, पास्ट एक्शन वर्ब के साथ ही वुड का यूज किया जाता है, जबकि USED TO का यूज हम पास्ट एक्शन वर्ब के साथ भी कर सकते हैं और आगे स्टेट्स ऑफ बीइंग, पोजीशन इसके लिए भी कर सकते हैं। ठीक है, so let's see some examples. He would, he used to be very naughty, he used to be very naughty, it means क्या, वो बहुत नाटी हुआ करता था, वो बहुत नटखट हुआ करता था, तो ये करेक्ट है। He would be very naughty, लेकिन देखिए यहाँ पे हमने कहा है, एक बताया है, क्या बताया है कि वुड का यूज हम नॉन एक्शन वर्ब के लिए नहीं करते, वुड का यूज हम सिर्फ और सिर्फ एक्शन वर्ब के लिए करते हैं, यानी पास्ट एक्शन वर्ब के लिए करते हैं, तो इसीलिए ये इनकरेक्ट होगा। ठीक है, वैसे ही I used to have a car, मेरे पास कार हुआ करती थी, मेरे पास पहले कार हुआ करती थी, लेकिन जैसे यहाँ पे हमने वुड किया, I would have a car, तो ये रॉन्ग। ठीक है, वैसे she used to live in Bemetara, वो बेमेतरा में रहा करती थी, रहना ये एक्शन वर्ब नहीं है, रहना मीन्स रेगुलर है। ठीक है, तो ये एक स्टेट्स ऑफ बीइंग है, होने के संदर्भ में कि वो बेमेतरा में रहा करती थी। ठीक है, तो ये जो रहना है ये इसके लिए हम USED TO का यूज कर सकते हैं, लेकिन जैसे हमने वुड का यूज किया, she would live in Bemetara, ये इनकरेक्ट है। ठीक है, वैसे ही Radha used to like mangoes, Radha mangoes पसंद किया करती थी, आम पसंद किया करती थी, तो ये सही है। राधा वुड लाइक मैंगोज, आम को पसंद करना, यहाँ पे ये एक्शन वर्ब नहीं है, पसंद करना जैसे ये वाला, ठीक है, तो ये भी इनकरेक्ट है। वैसे ही they used to fill water, वे पानी भरा करते थे, पानी भरना ये क्या है, ये एक एक्शन वर्ब है, तो ये करेक्ट है। दे वुड फील वाटर, वो पानी भरा करते थे या वे पानी भरा करते थे, ये कैसा रहेगा, करेक्ट रहेगा इनकरेक्ट? ये करेक्ट है, क्योंकि पानी भरना, पानी भरना क्या है, पानी भरना एक एक्शन वर्ब है। इसी तरह के और कई सारे एक्शन वर्ब होते हैं जिनमें हम जो है वुड का यूज कर सकते हैं, यानी ये डिपेंड करता है एक्शन वर्ब के ऊपर। जैसे वैसी हो गया, कई सारे हैं, जैसे रन हो गया, रन मीन्स दौड़ना, ये दोनों के लिए अप्लाई होगा। वैसे ही सिंग, सिंग मीन्स गाना, ये क्या है, एक्शन को दिखाया जा रहा है, या डांस लिख लिया, ठीक है, तो ये सब क्या है, ये सब एक्शन वर्ब है, तो इनके साथ हम USED TO and WOULD दोनों का यूज कर सकते हैं। कि इस तरह से आज हमने देखा USED TO and WOULD का यूज हम किन किन कंडीशन पे कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो काफी अच्छे से समझ आया होगा। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।